देखिए स्टूडेंट, हम Class 12th का क्या स्टार्ट कर रहे हैं, six point two. Six point two में जो आपको एक तरह से टॉपिक दिया हुआ है वो क्या है आपका Increasing या Decreasing फंक्शन या Strictly Increasing और Strictly Decreasing फंक्शन है ना, इसके बारे में पढ़ेंगे हम बच्चों। देखिएगा इसका ग्राफ वाला, ये एनसीईआरटी वाली ग्राफ लिए बच्चों मैंने आपके, ये एक्स एक्सिस है, ये आपका वाई एक्सिस है और ये ग्राफ जा रहा है। अगर ये साइड बाई साइड जा रहा है ग्राफ आपका और कैसा ऊपर की तरफ जा रहा है, देखिए है ना, इसकी डायरेक्शन क्या है, ऊपर की तरफ ही, चाहे वो ऐसे गई ऐसे गई ऐसे गई, ऊपर की तरफ है, तो ये क्या होगा आपका बच्चों, इंक्रीज होता हुआ है तो Increasing फंक्शन होगा। लेकिन अगर ऊपर की तरफ और कर्व शेप में जा रहा है तो ये क्या होगा आपका, Strictly Increasing फंक्शन होगा। ये अगर साइड बाई साइड जा रहा है आपका ऊपर की तरफ तो आपका Increasing फंक्शन होगा, और अगर बच्चों आपका क्या है ये कर्व शेप में जा रहा है तो आपका क्या होगा, Strictly Increasing फंक्शन होगा। इसी तरह से नीचे की तरफ आने वाले साइड बाई साइड वाले क्या होंगे आपके, Decreasing फंक्शन होंगे, और जबकि कर्व शेप वाला क्या होगा आपका, Strictly Decreasing फंक्शन कहलाएगा। और अगर कोई आपका ग्राफ इस टाइप का है, देखिए ये कैसे आपका कभी ऊपर जा रहा है कभी नीचे कभी ऊपर कभी नीचे, तो इसको हम क्या कहेंगे, neither Increasing nor Decreasing फंक्शन, ना ही Increasing फंक्शन है और ना ही आपका ये Decreasing फंक्शन है बच्चों। देखिएगा बच्चों, इस एक्सरसाइज को करने के लिए सबसे पहले मुझे एग्जाम्पल से स्टार्ट करना पड़ेगा। एग्जाम्पल नंबर सेवन, इसके एग्जाम्पल्स बहुत बेसिक एग्जाम्पल्स हैं आपके। एग्जाम्पल नंबर सेवन में show that the function given by f x is equals to seven x minus three is strictly increasing on R. Prove करना है कि ये जो फंक्शन है आपका ये आर पर यानी रियल नंबर्स पर एक्स क्या हो आपका रियल नंबर हो, Strictly Increasing होगा। तो आप देखिएगा कैसे प्रूव करते हैं इसको, ग्राफिकली प्रूव नहीं करते, आप देखिएगा प्रूव कैसे करते हैं। तो आप देखिए बच्चों, एफ एक्स आपका ये सेवन एक्स माइनस थ्री दिया हुआ है, अगर मैं डिफ्रेंशिएशन करूँ किसका, इसका विद रेस्पेक्ट टू एक्स, तो आपका एफ एक्स का एफ डैश एक्स आया और इज इक्वल्स टू में आपका कितना आया, सेवन एक्स का किया तो सेवन माइनस थ्री का किया तो जीरो, तो बस सेवन आया आपका। अब आप ये बताइए बच्चों, ये सेवन जो है आपका ग्रेटर देन जीरो है ना, यानी एफ डैश एक्स जो फर्स्ट डेरिवेटिव है वो क्या है हमारा ग्रेटर देन जीरो है। किस पर, चाहे आप एक्स कुछ भी देखिए, क्योंकि यहाँ तो एक्स एक तरह से है ही नहीं ना, ये देख लीजिए एक्स है ही नहीं तो एक्स आप कुछ भी पुट करिए ये सेवन ही रहेगा, यानी कि क्या ग्रेटर देन जीरो रहेगा, यानी पॉजिटिव रहेगा। Therefore f x is strictly increasing on R. अगर ये पॉजिटिव रहेगा तो Strictly Increasing है आपका, और अगर बच्चों ये निगेटिव होता तो क्या होता आपका, ये Strictly Decreasing होता। अब आप आगे देखिएगा एग्जाम्पल नंबर एट बच्चों, एग्जाम्पल नंबर एट में हमें क्या दे रखा है, show that the function f given by, ये दिया है आपका, ये भी आपका क्या आर पर ही इसको भी Strictly Increasing प्रूव करना है। बट बच्चों यहाँ पर आपको क्यूबिक इक्वेशन दी हुई है आपकी, यानी कि क्यूबिक एक्सप्रेशन दिया हुआ है आपका। तो आप देखिएगा क्या किया, एफ एक्स दे रखा है, डिफ्रेंशिएशन किया विद रिस्पेक्ट टू एक्स, तो एफ डैश एक्स की वैल्यू कितनी है आपकी, एक्स क्यूब का होगा थ्री एक्स स्क्वायर, यहाँ पर टू थ्री ज़ा सिक्स और एक्स की पावर वन बची, और फोर एक्स में एक्स का वन तो फोर आया आपका।
ये आ गया बच्चों आपका। अब ये मैं पॉजिटिव या निगेटिव में कैसे डिसाइड कर सकता हूँ कि ये पूरा पॉजिटिव है या पूरा निगेटिव है? तो ये डिसाइड करने के लिए मुझे होल स्क्वायर बनाना पड़ेगा। तो देखिए इसमें भी थ्री कॉमन है, इसमें भी, इसमें नहीं आ रहा। तो आपने क्या किया, फोर को थ्री प्लस वन लिख लिया। ये फोर को थ्री प्लस वन लिखने का बेनिफिट आप देखिएगा बच्चों, क्या बेनिफिट हुआ कि आप इसमें से अब थ्री कॉमन ले सकते हैं। आपने इन तीनों में से थ्री कॉमन लिया तो आपका ये बच रहा है और प्लस वन। अब आप देखिएगा बच्चों, ये आपका थ्री का थ्री रहा और ये आपका एक्स माइनस वन का होल स्क्वायर है। आप चाहो तो फैक्टराइज कर लेना और चाहो तो साफ दिखाई दे रहा है A square plus B square minus two A B. तो ये एक्स माइनस वन का होल स्क्वायर है और प्लस आपका वन का वन रहा। अब हमें पता है कि किसी भी नंबर का होल स्क्वायर या ये आपका क्या होगा, ज़ीरो या मोर देन ज़ीरो होगा बच्चों हमेशा। तो इसका मतलब ये हुआ कि अगर ये सिर्फ आपका ज़ीरो या ज़ीरो से ज़्यादा होगा और अगर मैं इसमें प्लस वन कर दूँ तो फिर ये क्या होगा आपका वन या क्या आपका होगा वन से मोर देन होगा। यहाँ पर क्या होगा बच्चों आपका ये वन से क्या होगा हमेशा आपका मोर देन होगा अगर आप ये प्लस कर लेते हैं तो, ठीक है। लेकिन कब, अगर ये आपका ज़ीरो है ग्रेटर देन ज़ीरो है तो यहाँ पर भी आपका क्या आना चाहिए बच्चों, वैसे वन या ग्रेटर देन वन आना चाहिए। और अगर ये वन या ग्रेटर देन वन आएगा ना तो आप एक चीज़ का ध्यान रखिएगा, इस चीज़ का ध्यान रखिएगा कि फिर आपका ये जब आपका इक्वल और ग्रेटर होता है ना तो उस कंडीशन में आपका क्या होता है, फिर ये इक्वल और ग्रेटर अगर है तो यहाँ पर ये कंफर्म हो गया मेरा कि हाँ वन या वन से मोर देन है। तो एफ डैश एक्स जो है हमारा क्या हुआ, ज़ीरो से तो ग्रेटर ही होगा ना हमेशा। जब उसकी वैल्यू आपकी वन या मोर देन वन है तो ज़ीरो से तो हमेशा ग्रेटर ही होगी, और ज़ीरो से ग्रेटर मतलब क्या हुआ आपका प्रूव हो गया कि strictly Increasing है आपका ये भी। सिंपल है बिल्कुल। अब आप देखिएगा एग्जाम्पल सेवन और एट तो हो चुके हैं हमारे। अब देखिए prove that example number nine, prove that the function given by f x is equals to cos x is strictly decreasing in zero comma pi और strictly increasing in pi comma two pi and neither increasing nor decreasing in zero comma two pi. तो आप समझिएगा बच्चों, इसमें इसमें आपको इंटरवल दे रखे हैं इस बार ही, है ना। उसमें आर दिया था रियल नंबर, इस बार अलग अलग वैल्यूज दिए हैं कुछ फिक्स वैल्यूज करके और फंक्शन दिया। बिल्कुल उसी टाइप से करेंगे हम इसको भी। हमने क्या किया, एफ एक्स लिखा हुआ है, डिफ्रेंशिएशन किया विद रिस्पेक्ट टू एक्स के। अब ये f dash x is equals to cos x का क्या है आपका माइनस साइन एक्स आ गया बच्चों। अब आप देखिए जो एफ डैश एक्स की वैल्यू है ना, ये चेक करनी है मैंने। तो आपको पता होना चाहिए कि अगर एक्स बिलोंग करेगा जीरो कॉमा पाई तो इसका मीनिंग हुआ आपका सेकंड क्वाड्रेंट और फर्स्ट क्वाड्रेंट, फर्स्ट और सेकंड दोनों क्वाड्रेंट इसमें आ जाएंगे आपके बच्चों। तो आप देखिएगा then sine x greater than zero, क्यों? क्योंकि हमें पता है कि साइन एक्स जो होता है फर्स्ट और सेकंड क्वाड्रेंट में पॉजिटिव होता है, यानी कि मोर देन जीरो होता है। लेकिन साइन एक्स अगर मोर देन जीरो है तो माइनस का साइन एक्स क्या होगा बच्चों, वो लेस देन जीरो होगा। तो अगर ये लेस देन जीरो होगा तो क्या हुआ आपका, इसका मतलब ये एफ डैश एक्स की वैल्यू हमारी जीरो से लेस देन है, और जीरो से लेस देन है तो therefore f x is strictly decreasing in zero comma pi. तो ये सिंपल सा आपका strictly decreasing प्रूव हो गया बच्चों। अब आप देखिए इसका बी पार्ट, बी पार्ट कितना इजी लगेगा आपको, आप देखिएगा। If x belongs to pi comma two pi, इसका मतलब ये क्या हुआ आपका थर्ड और फोर्थ क्वाड्रेंट की बात कर रहा है।
तो थर्ड और फोर्थ क्वाड्रेंट में साइन एक्स की वैल्यू क्या होती है? निगेटिव होती है, यानी कि जीरो से लेस देन होती है बच्चे। तो आप देखिए जीरो से लेस देन, लेकिन अगर मैं यहाँ पर माइनस का साइन कर लूँ तो फिर क्या होगा, ये ग्रेटर देन जीरो होगा बच्चों। और अगर ये ग्रेटर देन जीरो होगा तो ये हमारी किसकी वैल्यू एफ डैश एक्स की, तो एफ डैश एक्स हमारा ग्रेटर देन जीरो हो गया और ग्रेटर देन जीरो हो गया तो क्या हुआ, therefore f x is strictly increasing in pi comma two pi. तो ये क्या होगा आपका, Strictly increasing होगा बच्चों। अब आप देखिए इसका सी पार्ट, आपका थर्ड पार्ट लास्ट पार्ट है इसका। एफ डैश एक्स की वैल्यू जीरो से कम है, कब, जीरो से पाई पर, और एफ डैश एक्स की वैल्यू जीरो से ग्रेटर है, कब, पाई से टू पाई पर। यानी अगर देखा जाए जीरो से टू पाई पर दो जगह चेंज हो रही है, एक बार क्या है आपका निगेटिव आ रही है, एक बार पॉजिटिव आ रही है। Therefore f x is neither increasing nor decreasing in zero comma two pi, ना ही Increasing होगा और ना ही Decreasing होगा, क्योंकि आपका साइन चेंज हो रहा है, एक बार निगेटिव आ रही है एक बार पॉजिटिव आ रही है। अब आप देखिएगा बच्चों example number ten, find the intervals in which the function f given by f x is equals to, ये आपको दे रखा है is strictly increasing और Strictly Decreasing. बच्चों आपसे इंटरवल फाइंड करा रहे हैं वो जिस पर ये Strictly Increasing हो और Strictly Decreasing हो, वो बताइए। अभी हमने जो एग्जाम्पल नंबर कौन कौन से करें, एग्जाम्पल नंबर हमने सेवन किया, फिर एट किया, फिर नाइन किया, तो इनमें तो आपको रियल नंबर दे रखा था बच्चों, इनमें रियल नंबर दे रखा था, इनमें इंटरवल दिए थे आपको, ठीक है। लेकिन अब इस बार क्या है आपका एग्जाम्पल नंबर टेन में आपका उसने टाइप चेंज कर दिया, वो पूछ रहा है आपसे इंटरवल पूछ रहा है, जो दे रखे थे ना वो इस बार पूछे हैं उसने आपसे। तो आप देखिएगा ध्यान से, एफ एक्स आपने लिखा x square minus four x plus six, differentiation किया विद रिस्पेक्ट टू एक्स के बच्चों, तो इसका डिफ्रेंशिएशन आया टू एक्स और माइनस फोर, सिक्स का तो जीरो ही हो जाएगा। अब आप आगे देखिएगा, इंटरवल फाइंड करने के लिए हम क्या करते हैं बच्चों, एफ डैश एक्स की वैल्यू को जीरो रखते हैं, यानी कि जो फर्स्ट डेरिवेटिव होता है उसको जीरो पुट करते हैं। तो इसको मैंने जीरो पुट किया, ये माइनस फोर उधर जाके प्लस फोर हो गया, टू से फोर को कट किया टू, तो एक्स इक्वल टू आ गया बच्चों। अब ये एक्स इक्वल टू जो है आपका, जो रियल नंबर लाइन होती है माइनस इन्फिनेटिव से प्लस इन्फिनेटिव तक, तो उसमें आप बीच में टू को डिनोट कर दीजिए, तो ये इसका मतलब दो इंटरवल में आपको डिवाइड करेगा, माइनस इन्फिनेटिव टू टू और टू से इन्फिनेटिव तक। और डिसजॉइंट इंटरवल लेते हैं बच्चों हमेशा हम, डिसजॉइंट इंटरवल लेते हैं Strictly Increasing Decreasing में, ठीक है, ध्यान रखिएगा। डिसजॉइंट मतलब ओपन इंटरवल है ना, जिसमें टू इंक्लूड ना हो, यहाँ भी टू इंक्लूड नहीं हो, और माइनस इन्फिनेटिव और प्लस इन्फिनेटिव पर तो हमेशा ही ओपन इंटरवल आता है, आपको पता है इलेवंथ क्लास से, है ना। तो आप देखिए अब यहाँ क्या लिखा मैंने, इसकी लैंग्वेज को समझ लीजिए, इसी को देखकर लिखा है। यहाँ देखिए point x is equals to two divides the real number line into two, ये इन टू है ना, into two disjoint intervals namely minus infinity to two and two to क्या आपका इन्फिनेटिव, ये दे रखा है आपको। अब आप देखिएगा इनकी वैल्यूज आप चेक करेंगे, जो फर्स्ट डेरिवेटिव था आपका, ठीक है। तो फर्स्ट डेरिवेटिव क्या था हमारा, फर्स्ट डेरिवेटिव मैं आपको याद दिला देता हूँ, फर्स्ट डेरिवेटिव की वैल्यू थी बच्चों मेरी ये, ये देख लीजिएगा, है ना बच्चों, समझ रही हो? क्योंकि यहाँ पर अगर मैं इसमें टू कॉमन ले लेता हूँ बच्चों तो क्या आ जाएगा आपका एक्स माइनस टू। तो अब आप देखिएगा, अब ये वैल्यू मैंने चेक करनी है इस इंटरवल पर पहले। अब देखिए इस इंटरवल पर कैसे चेक होगी, इनके बिटवीन कोई नंबर लीजिए, जैसे टू से लेस देन, टू से लेस देन क्या होगा वन, वन रख लीजिए यहाँ पर आप। आपने वन रखा तो टू में से वन गया तो माइनस का वन बचा, यानी कि माइनस का आ रहा है जो भी आ रहा है, यानी जीरो से लेस देन आ रहा है बच्चों, जीरो से लेस देन जैसे आएगा therefore f x is strictly decreasing in minus infinity comma two. तो इस पर तो आपका स्ट्रिक्टली Decreasing प्रूव हो गया। अब सेकंड पर चेक करते हैं, जो टू कॉमा इन्फिनिटिव आया, जो सेकंड इंटरवल आया हमारा, उस पर चेक कर रहा हूँ मैं। तो टू कॉमा इन्फिनिटिव कैसे आपका टू से मोर देन और इन्फिनिटिव से लेस देन, यानी कि क्या थ्री ले लीजिए। थ्री लिया मैंने यहाँ पर, थ्री माइनस टू किया तो वन और वन की टू से यानी पॉजिटिव आ रहा है, ये वाला पॉजिटिव आ रहा है, अगर पॉजिटिव आ रहा है तो therefore f x is strictly increasing in two comma infinity. बिल्कुल आसान है बच्चों। अब आप देखिएगा example number eleven, find the intervals. यहाँ भी इंटरवल्स ही फाइंड करा रहे बच्चों, in which the function f given by क्या आपका f x is equals to इस बार क्यूबिक एक्सप्रेशन दिया आपको, is strictly increasing strictly decreasing. बिल्कुल सेम क्वेश्चन है आपका। आप देखिए कैसे करेंगे, एफ एक्स दे रखा है आपको, डिफ्रेंशिएशन क्या विद रिस्पेक्ट टू एक्स के। अब देखिएगा बच्चों क्या करेंगे हम इसमें, ये एफ डैश एक्स हो गया, यहाँ पर ये थ्री फोर ज़ा ट्वेल्व एक्स स्क्वायर हो गया, माइनस टू सिक्स ज़ा ट्वेल्व एक्स माइनस सेवेंटी टू की वन से तो सेवेंटी टू और ये थर्टी का जीरो। इन तीनों में से बेटा कॉमन आ रहा है हमारा कितना ट्वेल्व, ट्वेल्व मैंने कॉमन ले लिया तीनों में से, तो यहाँ एक्स स्क्वायर बचा माइनस यहाँ एक्स बचा और माइनस ट्वेल्व से डिवाइड किया तो सिक्स आ गया आपका। अब आप देखिएगा हम क्या करते हैं, जो एफ डैश एक्स होता है उसको जीरो पुट करते हैं बच्चों। तो मैंने एफ डैश एक्स की वैल्यू को क्या पुट कर लिया, जीरो पुट कर लिया बच्चों। अब आप देखिएगा ये ट्वेल्व तो आपका जीरो हो गया और इसमें स्प्लिटिंग मिडल टर्म की मैंने सिक्स के ऐसे फैक्टर्स की माइनस करके वन आए तो थ्री माइनस टू और बाहर एक्स का एक्स रहा। आप देखिए एक्स स्क्वायर माइनस का थ्री एक्स और minus minus plus two x minus six. अब आप दो दो में कॉमन ले लीजिए, इसमें से कॉमन लिया तो x common, x minus three बचा, यहाँ से आपने टू कॉमन लिया तो एक्स माइनस थ्री बचा, इज इक्वल्स टू जीरो। पूरे में से आपका एक्स माइनस थ्री कॉमन आ रहा है बच्चों, एक्स प्लस टू बचा, इसको जीरो रखूंगा तो एक्स इक्वल थ्री आएगा, इसको जीरो रखूंगा तो एक्स इक्वल माइनस टू आएगा। अब आप देखिए यहाँ पर मैंने लैंग्वेज नहीं लिखी, आप खुद लिख लीजिएगा बच्चों जब एग्जाम में आप लिखेंगे। मैंने सिर्फ आपको नंबर लाइन बना दी। अब इसमें पहले कौन आएगा, ये या ये, तो ये आएगा माइनस टू छोटा है, ये पहले आएगा फिर थ्री बाद में। अब इस बारी आपका जब दो जगह से कट गया तो तीन इंटरवल आपके बनेंगे, ठीक है। ये थ्री इंटरवल्स क्या होंगे आपके, minus infinity to minus two और minus two to three and three to infinity. तो आप देख लीजिएगा बच्चों अब इसकी वैल्यू कैसे चेक करेंगे। वैल्यू तो यही वाली है ना, एफ डैश एक्स की वैल्यू तो थी, ट्वेल्व से फर्क नहीं पड़ेगा प्लस माइनस पर, वैल्यू समझ लीजिए यही है आपकी। तो देखिए कितना आसान हो जाएगा यहाँ से चेक करना आपका। आपने ये वैल्यू ली, इसके बिटवीन वैल्यू जैसे माइनस थ्री ले लिया तो माइनस थ्री इसके बीच में लाई करता है बच्चों। अब माइनस थ्री आप यहाँ रखिए एक्स की जगह, तो माइनस थ्री और माइनस थ्री माइनस का सिक्स, यहाँ पर माइनस थ्री देखिए तो माइनस थ्री में से टू गए तो माइनस का वन। अब माइनस माइनस क्या हो जाएगा? प्लस बच्चों, यानी कि ज़ीरो से ग्रेटर आएगा। तो आप देखिए ये ज़ीरो से ग्रेटर आएगा, इसलिए क्या हुआ? Strictly Increasing हो गया। अब आप देखिएगा minus two comma three, minus two comma three के बिटवीन क्या आ रहा है? ज़ीरो ले लेता हूँ, तो ज़ीरो रखना है हमने एक्स की जगह, तो एक्स की जगह ज़ीरो रखा है माइनस में, यहाँ ज़ीरो रखा प्लस में, माइनस प्लस माइनस, यानी कि एफ डैश एक्स की वैल्यू आपकी लेस देन ज़ीरो हो गई बच्चों। लेस देन ज़ीरो हो गई तो क्या होगा आपका? Strictly Decreasing हो गया। अब आप ये वैल्यू पुट कर लीजिए थ्री कॉमा इन्फिनिटी, तो थ्री से मोर देन जैसे फोर, फोर रखा मैंने यहाँ पर तो ये पॉजिटिव, यहाँ पर फोर रखा ये भी पॉजिटिव, तो पॉजिटिव इंटू पॉजिटिव पॉजिटिव ही आया, तो पॉजिटिव आया तो जीरो से ग्रेटर हो गया, तो Strictly Increasing हो गया। बच्चों ये पुट करके नहीं दिखाते, ओरली ही करते हैं वहाँ पर भी हम, ठीक है, ध्यान रखिएगा एग्जाम में भी। अब आप देखिएगा example number twelve, find intervals in which the function given by f x is equals to sine three x, x belongs to zero comma pi by two, ये दे रखा है बच्चों आपको, ठीक है। क्या है फाइंड इंटरवल्स, इंटरवल्स फाइंड कीजिए in which the function given by, ये दे रखा है और ये लिमिट दी एक्स की is Increasing और Decreasing. तो आप समझिएगा बच्चों यहाँ पर Increasing बोला और Decreasing है ना, Strictly Increasing Strictly Decreasing नहीं बोला। तो आप देखिएगा अब, तो आपने क्या किया, एफ एक्स लिखा जो था, एफ डैश एक्स निकाला आपका, आपको पता है साइन का को, कोज आएगा और ये थ्री एक्स का थ्री, तो थ्री कोस थ्री एक्स हो गया बच्चों। अब आप एफ डैश एक्स को जीरो पुट कर रहे हैं, जीरो पुट किया आपने तो यहाँ से थ्री तो आपका जीरो हो गया। अब cos three x is equals to कितना है बच्चों आपका जीरो। अब कोस थ्री एक्स अगर जीरो आया तो आपका cos three x equal zero को क्या लिख सकता हूँ बच्चों मैं आपका कोस पाई बाई टू लिख सकता हूँ। क्या लिख सकता हूँ बच्चों मैं आपका ये कोस पाई बाई टू। तो अब आप देखिएगा कोस से कोस गया, एक्स की वैल्यू यहाँ से कितनी आएगी, पाई बाई सिक्स आ गई। अब ये पाई बाई सिक्स जो है आपका डिवाइड कर रहा है किसको, zero comma pi by two. ये मैंने क्यों लिया zero comma pi by two बच्चों, क्यों, क्योंकि यहाँ पर दे रखा है देखिए zero comma pi by two, तो इसके बिटवीन ही लेना है मैंने। तो मैंने लिखा जीरो से लेकर पाई बाई टू तक, तो ये पाई बाई सिक्स, तो जीरो से पाई बाई सिक्स और फिर पाई बाई सिक्स से पाई बाई टू। जब Increasing और Decreasing वाला होता है ना बच्चों, तो आप ध्यान रखिएगा इसमें क्लोज्ड इंटरवल ही आएगा दोनों तरफ, यहाँ पर भी और यहाँ पर भी, ठीक है। इस किसमें आपका Increasing और Decreasing में क्लोज इंटरवल आता है, यानी कि डिसजॉइंट इंटरवल ना होकर जॉइंट इंटरवल होते हैं एक तरह से, ठीक है। तो अब आप देखिएगा बच्चों इस पर वैल्यू क्या आएगी, इस पर वैल्यू किसकी आपकी एफ डैश एक्स की। तो आपको मैं याद दिला देता हूँ एफ डैश एक्स की वैल्यू कितनी है मेरी, एफ डैश एक्स की वैल्यू ये है मेरी थ्री कोस थ्री एक्स बच्चों, कितनी वैल्यू है हमारी थ्री कोस थ्री एक्स। तो आप इसके बिटवीन कोई वैल्यू लीजिए, ये जीरो है और ये पाई बाई सिक्स का मतलब है थर्टी, तो थर्टी का थर्टी और जीरो के बिटवीन ट्वेंटी ले लेते हैं। तो अगर मैं ट्वेंटी पुट करता है इसमें तो ट्वेंटी थ्री से सिक्सटी, तो कोस सिक्सटी पॉजिटिव होता है, तो आप ये देखिए पॉजिटिव आएगा। और अगर मैं यहाँ पर क्या रखने लगूँ, यहाँ पर ध्यान रखिएगा ज़ीरो रखूँ यहाँ पर तो ये पूरा ज़ीरो हो जाएगा। अगर मैं सिर्फ थर्टी रखूँ तो थर्टी थ्री से नाइन्टी, तो नाइन्टी पर ये कोस नाइन्टी की वैल्यू ज़ीरो आ जाएगी। तो ये ज़ीरो भी आ सकता है और मोर देन ज़ीरो भी आ सकता है, ध्यान रखिएगा बच्चों, है ना।
तो आप देखिए ज़ीरो या मोर देन ज़ीरो तो ये क्या हुआ आपका? एफ एक्स इज़ Increasing. तो बच्चों क्या हुआ, एफ एक्स हमारा Increasing हुआ। और यहाँ पर अगर मैं बात करूँ इस वाली वैल्यू पर, तो इस वाली वैल्यू पर भी वैल्यू चेक करा देता हूँ मैं आपको। देखिए जैसे आप ले लीजिए ये थर्टी है और ये नाइन्टी है, तो थर्टी से मोर देन फोर्टी ले लीजिए, तो फोर्टी डिग्री अगर आप यहाँ पुट करेंगे बच्चों इसमें, तो फोर्टी थ्री ज़ा वन ट्वेंटी, और वन ट्वेंटी कौन से क्वाड्रेंट में आता है आपका? सेकंड क्वाड्रेंट में। तो सेकंड क्वाड्रेंट में कॉज की वैल्यू क्या होती है बच्चों? निगेटिव। तो ये कॉज की वैल्यू निगेटिव होती है, तो ये किसमें आया आपका? निगेटिव। और लेस देन ज़ीरो से लेस देन या ज़ीरो के इक्वल क्यों आएगा? क्योंकि अगर पाई बाई सिक्स रख दिया मैंने यहाँ पर तो फिर ज़ीरो आएगा, तो ज़ीरो या ज़ीरो से लेस देन आएगा। और जब ज़ीरो या ज़ीरो से मोर देन होता है तो Increasing होता है बच्चों, और जब ज़ीरो या ज़ीरो से लेस देन होता है तो Decreasing होता है। अगर यहाँ इक्वल टू नहीं होता, सिर्फ ये Increasing होता, तो फिर क्या होता, सिर्फ ये ग्रेटर होता, तो फिर क्या होता है, strictly Increasing होता। और अगर यहाँ भी इक्वल नहीं होता, सिर्फ क्या होता, लेस देन होता, तो लेस देन होता तो यहाँ strictly Decreasing होता। लेकिन जब ये ग्रेटर देन के साथ इक्वल या लेस देन के साथ इक्वल होता है तो सिर्फ Increasing या Decreasing होता है। फंक्शन हमेशा ध्यान रखिएगा। Therefore f x is increasing on zero comma pi by six and decreasing on pi by six comma pi by two. देखिए example number thirteen, example number thirteen में find the intervals in which the function f given by f x is equals to sine x plus cos x. बच्चों ये दे रखा है और इस बार लिमिट बढ़ा दी है, जीरो से लेकर टू पाई तक दिया है, है ना, एक्स की वैल्यू आपकी। और क्या है strictly Increasing और strictly Decreasing के बारे में उसने पूछा, यानी कि जो इंटरवल्स लेंगे हम डिसजॉइंट इंटरवल्स लेंगे बच्चों इस बार, है ना, क्योंकि स्ट्रिक्टली दे रखा है आपको। एफ एक्स की वैल्यू आपने लिखी f x equal sine x plus cos x, f dash x निकाला, डिफ्रेंशिएट कर लिया इसको, साइन का कोज और कोज का माइनस साइन आ गया। अब हम क्या करेंगे बच्चों, जो एफ डैश एक्स है उसको क्या पुट करेंगे, जीरो। तो मैंने ये जीरो पुट कर लिया बच्चों। तो cos x minus sine x is equal to क्या है मेरा, जीरो। अब ये साइन एक्स उधर जाकर क्या हो गया आपका, प्लस। अब ये साइन एक्स डिवाइड में आया, सामने वन बचा, तो कोज अपॉन साइन यानी कि कितना, कोट एक्स इक्वल वन। तो कोट एक्स इक्वल वन तो ठीक है, कोट एक्स पॉजिटिव होता है किसमें, फर्स्ट क्वाड्रेंट में और थर्ड में, दोनों में होता है। ये मैं फर्स्ट और थर्ड की बात क्यों कर रहा हूँ बच्चों, क्योंकि उसने चारों क्वाड्रेंट में वैल्यू दी है ना, जीरो से टू पाई तक तो चारों क्वाड्रेंट होते हैं ना, तो मैंने चारों के हिसाब से ही वैल्यू लिखनी है कि कोट इक्वल वन है आपका, कोट एक्स इक्वल वन। तो ये नहीं कि खाली ये आपका फर्स्ट क्वाड्रेंट में ही होगा, फर्स्ट और थर्ड दोनों में होता है। तो फर्स्ट में तो डायरेक्टली पाई बाई फोर हो गया आपका, और थर्ड में जाने के लिए पाई प्लस करते हैं, तो pi plus pi by four हो गया, तो एक पाई बाई फोर आई वैल्यू और एक आई फाइव पाई बाई फोर। अब आप देखिए ये कैसे डिसजॉइंट हो जाएंगे इंटरवल्स आपके, जीरो से लेकर पाई बाई फोर, फिर पाई बाई फोर से लेकर फाइव पाई बाई फोर, फिर फाइव पाई बाई फोर से लेकर टू पाई बच्चों, ठीक है। ये वैल्यूज़ हमारी आ गई हैं, ठीक है। अब हम इन वैल्यूज़ पर चेक कैसे कर सकते हैं किसकी वैल्यू, एफ डैश एक्स की। तो अभी मैं आपको याद दिला देता हूँ कि बच्चों मेरी एफ डैश एक्स की वैल्यू है कितनी, तो कितनी वैल्यू है मेरी, कॉस एक्स माइनस के साइन एक्स, ये वैल्यू है बच्चों मेरी, ठीक है। तो अब आप देखिएगा इसमें कितने अच्छे से आपको समझ में आ जाएगा।
देख लीजिए ज़ीरो और फोर्टी फाइव के बिटवीन कोई वैल्यू पुट कर लीजिए, ठीक है, थर्टी रख लीजिए। तो थर्टी डिग्री अगर मैं रखूँगा यहाँ पर कोस थर्टी और यहाँ साइन थर्टी, कोस थर्टी होता है बच्चों आपका रूट थ्री बाई टू, कितना होता है बच्चों? रूट थ्री बाई टू, और ये वन बाई टू, तो वन बाई टू और रूट थ्री बाई टू, तो दोनों के अपॉन में टू तो है ही, है ना, दोनों के अपॉन में टू तो है ही आपका, तो रूट थ्री बड़ा है वन, तो रूट थ्री, तो कोस थर्टी की वैल्यू ज़्यादा होती है, इसलिए क्या आएगा, ये पॉजिटिव आएगा। जब पॉजिटिव वाली की ज़्यादा होगी तो क्या आएगा आपका, ये पॉजिटिव आएगा, यानी ज़ीरो से ग्रेटर आएगा, और ज़ीरो से ग्रेटर है तो क्या हुआ, strictly Increasing हो गया। इसी तरह से आप देखिए बच्चों यहाँ पर आप क्या लिख सकते हैं आगे, पाई बाई फोर और five pi by four, pi by four यानी फोर्टी फाइव, तो फोर्टी फाइव से बड़ा आप कितना ले लीजिए, सिक्सटी डिग्री, तो सिक्सटी डिग्री अगर मैं यहाँ रखूँगा बच्चों तो कॉस सिक्सटी की वैल्यू होती है आपकी वन बाई टू और साइन सिक्सटी होता है आपका रूट थ्री बाई टू, तो इस बार ये ज़्यादा है तो माइनस में आएगी जो वैल्यू आएगी, तो माइनस में आएगी तो आपने क्या कर लिया, लेस देन जीरो कर लिया बच्चों। इसी तरह से अब अगर मैं इसकी बात करूँ तो यहाँ पर बच्चे थोड़ा सा उलझ जाते हैं कि यार ये कौन सी वैल्यू आ गई हमारी, है ना, कि ये अब हम कैसे पुट करें सर, अब ये बताइए आप हमें, ठीक है। तो कोई नहीं, आपको मैं बता देता हूँ जो भी वैल्यू है तो फोर्थ क्वाड्रेंट में ही ना बच्चों, फोर्थ क्वाड्रेंट में कॉस की वैल्यू जो भी होती है पॉजिटिव होती है, रखने की जरूरत नहीं है इसमें। फोर्थ क्वाड्रेंट में कॉस की वैल्यू जो भी होती है पॉजिटिव ही होती है, आपको पता है फोर्थ क्वाड्रेंट में कॉस और सेक आपके पॉजिटिव होते हैं, जबकि साइन निगेटिव होता है। फोर्थ क्वाड्रेंट में साइन की वैल्यू आपकी निगेटिव होती है और बाहर भी निगेटिव है, तो निगेटिव निगेटिव पॉजिटिव, तो ये पूरा पॉजिटिव आएगा, यानी कि क्या हुआ, जीरो से ग्रेटर देन हो गया बच्चों। देख रहे हो ना कैसे स्मार्ट कैलकुलेशन करते हैं मॉरली इसमें, इस चीज़ का ध्यान रखिएगा, इससे टाइम बहुत बचेगा आपका एग्जाम में और स्मार्टनेस आएगी आपकी कैलकुलेशन में। आप देखिए ये strictly Increasing हो गए, strictly Decreasing, ये आपका strictly Increasing. अब आपसे आपने क्या किया, therefore f x is strictly Increasing on किस किस पर Increasing आपका, इस पर और इस पर, तो दोनों को मैंने यूनियन लगा कर लिख दिया है ना, दोनों पर ये इस वजह से, और strictly Decreasing ऑन किस पर आपका, इस पर आपने लिख दिया। अब ये बेसिक समझ के बच्चों आपका और ये एग्जाम्पल्स करके आप देखिएगा आपकी, आपका जो बेसिक है ना इसका बहुत अच्छा हो गया है। अब मैं एक्सरसाइज 6.2 आपको कराऊंगा, जो एक जैसे क्वेश्चन होंगे उनको छोड़ता जाऊंगा। तो आप देखिएगा show that the function, first question है आपका, show that the function given by f x is equals to three x plus seventeen is strictly Increasing on R, है ना। तो ये आपका कौन सा है, एग्जाम्पल नंबर कौन सा याद आएगा आपको, सेवन, ये आप खुद करिएगा, होमवर्क हो गया। अब आप देखिएगा सेकंड क्वेश्चन आपका, तो सेकंड क्वेश्चन में आपको क्या दे रखा है बच्चों, ध्यान से देखिएगा। Show that the function given by f x is equals to e to the power two x is strictly Increasing on R. तो आप देखिए strictly Increasing है किस पर आपका, आर पर। तो आप देखिएगा f x is equals to e to the power two x है आपका, f dash x is equals to two e to the power two x हो गया।
अब आप इस चीज़ पर ध्यान दीजिएगा, मैंने क्या लिखा कि e to the power two x greater than zero. क्यों? क्योंकि यहाँ पर क्या है, because exponent function always positive on x belongs to R. अगर आपका एक्स हमेशा बिलोंग करेगा आर में तो ये वैल्यू आपकी हमेशा पॉजिटिव होगी, और पॉजिटिव मीन्स आपका ग्रेटर देन ज़ीरो। तो एफ डैश एक्स भी क्या होगा आपका, जब ये आपका ग्रेटर देन ज़ीरो है तो two e to the power two x भी आपका ग्रेटर देन ज़ीरो होगा, यानी कि एफ डैश एक्स भी आपका ग्रेटर देन ज़ीरो हो गया। Therefore f x is strictly increasing on R, तो ये क्या होगा आपका, strictly increasing होगा किस पर आपका, आर पर। अब आप देखिएगा ये थर्ड क्वेश्चन बच्चों, थर्ड क्वेश्चन में आपको क्या दे रखा है, show that the function given by f x is equals to sine x is strictly increasing in zero comma pi by two, strictly decreasing in pi by two comma pi, neither increasing nor decreasing in zero comma pi. ये होमवर्क हो गया, क्यों? क्योंकि एग्जाम्पल नंबर नाइन की तरह आप खुद देखिएगा बच्चों। इसी तरह से आपका जो आपका क्वेश्चन नंबर फोर है, क्वेश्चन नंबर फोर पर ध्यान दीजिएगा, क्या आपका find the intervals in which the function f given by f x is equals to this is strictly increasing strictly decreasing. ये एग्जाम्पल टेन की तरह क्वाड्रेटिक एक आपको एक्सप्रेशन दिया है और क्या पूछा उसने आपसे, इंटरवल्स पूछे। आप बिल्कुल एग्जाम्पल टेन अभी इसी वीडियो में मैंने कराया, आप खुद देख लीजिएगा। अब आप देखिए बच्चों question number five, find the, क्या दे रखा है आपको इसमें, intervals in which the function f given by, तो आपको दे रखा है उसने f x is equals to two x cube minus three x square minus thirty six x plus seven is strictly increasing strictly decreasing. ये एग्जाम्पल नंबर सेवन है, आपको उसमें भी क्यूबिक पॉली क्या दिया था आपको, क्यूबिक पॉलिनोमियल दे रखी है, जिसमें भी आपकी क्यूबिक पॉलिनोमियल है। आपका ये भी होमवर्क हो गया। अब आप देखिए जो सिमिलर क्वेश्चन से मैं आपको वो छुड़वा रहा हूँ, बड़े आसान हो जाएंगे, आप प्रैक्टिस कीजिएगा बच्चों। Question number six, find the intervals in which the following functions are strictly increasing on और सॉरी strictly decreasing. आप देखिएगा x square plus two x minus five, ये क्वाड्रेटिक इक्वेशन दे रखी है आपको, या क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल सॉरी, ये होमवर्क हो गया। ये भी क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल है, होमवर्क हो गया। क्यूबिक है, होमवर्क हो गया। यहाँ पर भी क्वाड्रेटिक है, होमवर्क हो गया। लेकिन ये कुछ अजीब सा दिया है, ये मैं इसलिए आपको करा के दिखा रहा हूँ, ठीक है। देखिएगा ध्यान से बच्चों, इसमें मैंने इसको लेट कर लिया है, जो एक्सप्रेशन दिया है उसने आपको, ये आपने एफ एक्स लेट कर लिया, ये फर्स्ट मान लिया, सेकंड डिफ्रेंशिएशन, डिफ्रेंशिएशन किया विद रिस्पेक्ट टू एक्स के, ठीक है। तो आप देखिएगा ये फर्स्ट और ये सेकंड प्रोडक्ट रूल अप्लाई होगा। ये फर्स्ट एज it is आपका, इसका क्या हो तो पावर स्टार्टिंग में आ गई और यहाँ पर टू बचा एक पावर माइनस होकर, इसका करूँगा तो वन ही आएगा इसलिए लिखा नहीं, प्लस ये आपका एज it is, अब इसका कर रहा हूँ तो इसका है थ्री एक्स प्लस वन का होल स्क्वायर। अब आप देखिएगा बच्चों यहाँ पर क्या दे रखा है आपका, कॉमन क्या आ रहा है, थ्री इसमें भी है इसमें भी है, आप देखिए, है ना बच्चों। इसी तरह एक्स प्लस वन की क्यूब है, यहाँ पर एक्स प्लस वन का स्क्वायर, तो एक्स प्लस वन का square common, x minus three का स्क्वायर है, एक्स माइनस थ्री की क्यूब है तो एक्स माइनस थ्री का स्क्वायर कॉमन। तो यहाँ बचा आपका एक्स प्लस वन और प्लस यहाँ बचा आपका एक्स माइनस थ्री। अब आप देखिएगा बच्चों कितनी आसान कैलकुलेशन है आपकी, ये थ्री का थ्री, ये एज इट इज़, ये एज इट इज़, यहाँ पर एक्स और एक्स टू एक्स और ये माइनस थ्री में से प्लस वन गया तो माइनस का टू बचा। अब इसमें से आप टू कॉमन ले लीजिए, इसमें से आप टू कॉमन लेंगे तो ये टू थ्री ज़ा सिक्स हो जाएगा बच्चों, ये एज इट इज़, ये एज इट इज़ और यहाँ पर एक्स माइनस वन बचा। अब आप देखिएगा बच्चों ये जो एफ डैश एक्स है ना, इसको आप जीरो पुट कर लीजिए, यानी कि ये वैल्यूज़ आप जीरो पुट करेंगे तो यहाँ से एक्स की वैल्यू आपकी माइनस वन आएगी, यहाँ से एक्स की वैल्यू आपकी थ्री आएगी और यहाँ से एक्स की वैल्यू आपकी वन आएगी। हालांकि यहाँ से तो वैल्यू निकालनी भी हमारी बेकारी जाएगी, क्यों? क्योंकि देखा जाए तो यहाँ पर तो स्क्वायर है, तो ये वैल्यूज़ तो कोई इफेक्ट ही नहीं डालेंगी कभी भी, ये तो पॉजिटिव ही रहेगा इन वैल्यूज़ पर तो, ठीक है। सिर्फ इसकी वैल्यू आपकी इफेक्ट डालेगी, लेकिन कोई नहीं, जो प्रोसेस चला रहा है मैं उस हिसाब से करा रहा हूँ। तो ये माइनस वन आया, थ्री आया और वन आया। तो आप देखिएगा बच्चों इसमें क्या है आपका आगे ये आ गया। अब आप इसमें इंटरवल में जब कन्वर्ट करेंगे माइनस इन्फिनेटिव टू इन्फिनेटिव, तो क्या है आपका माइनस इन्फिनेटिव से माइनस वन, फिर क्या है आपका माइनस वन से वन, और फिर वन से थ्री और थ्री से आपका इन्फिनेटिव। तो अब आप देखिएगा बच्चों ये जो एफ डैश एक्स है आपका, ठीक है, एफ डैश एक्स आपका जीरो से लेस देन आ रहा है, तो ये जीरो से लेस देन क्यों आ रहा है आप देखिएगा, जीरो से लेस देन ये क्यों आ रहा है, ये कैलकुलेशन हम कैसे कर सकते हैं आपको ये देखना पड़ेगा बच्चों, ठीक है। तो आप देखिए जीरो से लेस देन कैसे आ रहा है, आपको मैं बताता हूँ कैसे आ रहा है ये। जीरो से लेस देन ये इस तरह से आ रहा है बच्चों आपका। अगर आप देखें ये वैल्यू है आपकी, ठीक है, ये वैल्यू है आपकी, तो इसके बिटवीन वैल्यू माइनस टू ले लीजिए। अगर आप माइनस टू पुट करें इसमें मान लीजिए, तो ये स्क्वायर है, स्क्वायर है तो पॉजिटिव रहेगा। अगर माइनस टू इसमें पुट करेंगे आप तो माइनस का थ्री यानी निगेटिव आएगा, ये रहा। इसी तरह से इनके बिटवीन वैल्यू जीरो है, जीरो आप इसमें पुट कर लीजिए तब भी माइनस आ रहा है, यानी कि ये रहा। और अगर आप इसके बिटवीन वैल्यू टू रखें तो टू भी यहीं रखना है, टू माइनस वन ये प्लस वन आ रहा है, इनसे तो कोई फर्क ही नहीं पड़ रहा ना, तो पॉजिटिव आ रहा है इससे। इसी तरह इसके बिटवीन वैल्यू फोर रख लीजिए तो फोर माइनस वन करूँगा, ये भी पॉजिटिव आ रहा है। तो यहाँ देखिए आप strictly decreasing, strictly decreasing, strictly increasing, strictly increasing. आप चाहे तो ये भी लिख सकते हैं यहाँ पर बच्चों कि क्या आपका देयरफॉर क्या आपका f x is strictly decreasing on कहाँ से कहाँ तक, सीधा माइनस इन्फिनिटिव से वन लिख दीजिए, है ना, जब दोनों आ रहे हैं ये। एंड क्या आपका strictly increasing ऑन कहाँ से कहाँ तक बच्चों आपका? वन से लेकर कहाँ तक आपका? इन्फिनिटिव तक। ठीक है, ये भी आपका हो सकता है आंसर। देखिएगा question number seven, show that y is equals to this minus this, x greater than minus one is an increasing function. क्या दे रखा है बच्चों आपको? Increasing function of x throughout its domain. Domain मतलब ये जो दे रखा है ना। तो आप देखिएगा सबसे पहले आपने y लिखा जो दे रखा है, डिफ्रेंशिएशन किया विद रिस्पेक्ट टू x के, तो y का dy by D x आ गया। ये log का करते हैं तो वन अपॉन आता है, इसका करूँगा इंटू में तो वन ही आएगा, तो किया नहीं मैंने, माइनस ये टू आपने बाहर लिख लिया, इसमें क्वोशेंट रूल लगा दिया, तो ये आपका नीचे वाले का स्क्वायर, फिर नीचे वाला एज इट इज़, फिर एक्स का किया तो वन, फिर माइनस ऊपर वाले यानी एक्स एज इट इज़, और नीचे वाले का यानी टू का किया जीरो, एक्स का किया वन, ये आया बच्चों आपका। अब आप इसके आगे देखिएगा, आगे की कैलकुलेशन क्या है, ये वन अपॉन दिस ऐसे लिखा हुआ है, माइनस ये टू एज इट इज़, आप देखिए टू प्लस एक्स और ये माइनस एक्स आ गया, ये एक्स से एक्स कैंसिल आपका, ये टू टू ज़ा फोर हो गया बच्चों आपका, नीचे जो था वही रहा। अब आपने क्या किया बच्चों, इसमें एलसीएम ले लिया, वन प्लस एक्स और टू प्लस एक्स के होल स्क्वायर का एलसीएम लिया, तो इसकी इधर इसकी इधर मल्टीप्लाई हो गई। यहाँ पर मैंने होल स्क्वायर खोला, A square plus B square plus two A B, ये रहा आपका, और माइनस फोर की वन से हुई तो माइनस फोर, और माइनस फोर की एक्स से हुई तो माइनस फोर एक्स। तो आप देखिएगा बच्चों कुल मिलाकर क्या हुआ आपका, ये टू का स्क्वायर फोर, ये एक्स स्क्वायर, ये प्लस फोर एक्स हो गया, ये माइनस का फोर, ये माइनस फोर एक्स, ये फोर एक्स से आपका फोर एक्स कैंसिल बच्चों, ये फोर से फोर कैंसिल, बचा क्या आपका फाइनली ऊपर एक्स स्क्वायर बचा और नीचे जो था वो ही रहा आपका। अब बच्चों आपको ये पता होना चाहिए कि जो आपका एक्स स्क्वायर है, जो स्क्वायर होता है वो आपका ज़ीरो या ग्रेटर देन ज़ीरो होगा, आप समझ लीजिएगा ज़ीरो या ग्रेटर देन ज़ीरो होगा अगर आपका एक्स क्या है माइनस वन से बड़ा है, है ना, तो माइनस वन से बड़ा है तो एक्स तो ज़ीरो भी हो सकता है ना बच्चों, तो इस वजह से या तो ज़ीरो होगा या ज़ीरो से ग्रेटर होगा। अब ये जो स्क्वायर है ये भी आपका ज़ीरो या ग्रेटर देन ज़ीरो होता है, लेकिन एक्स की वैल्यू माइनस वन से बड़ी है, माइनस वन से बड़ा आप इसमें कुछ भी रख लीजिए वो आपका क्या आएगा, ज़ीरो नहीं आ सकता, तो इसलिए क्या है आपका ज़ीरो से सिर्फ ग्रेटर हुआ ये वाला। ये वाली वैल्यू आप देखिए वन प्लस एक्स, उसने क्या दिया आपको x greater than minus one, minus one से ग्रेटर आप कुछ भी रख लीजिए, ये वैल्यू भी आपके ज़ीरो से ग्रेटर आएगी। तो बच्चों ये ज़ीरो से ग्रेटर आ रहा है, ज़ीरो से ग्रेटर आ रहा है, नहीं, नहीं, नहीं नीचे वाला, और ऊपर वाला ज़ीरो या मोर देन ज़ीरो आ रहा है, तो इसका मतलब ये पूरा फंक्शन क्या हुआ, ज़ीरो या मोर देन ज़ीरो हुआ। और जब ज़ीरो या मोर देन ज़ीरो होता है ना बच्चों, तो उसको हम क्या कहते हैं, सिर्फ Increasing कहते हैं, strictly Increasing नहीं कहते हैं। अगर strictly Increasing होता तो यहाँ पर ये ग्रेटर, ये सिर्फ ग्रेटर का साइन होता है, ठीक है, ये इक्वल नहीं आता। और अगर इक्वल आ गया तो ये सिर्फ Increasing फंक्शन है आपका इस इंटरवल पर जो आपको दे रखा है उसने।
अब आप देखिए बच्चों question number eight, find the values of x for which y is equals to this is an strictly increasing function. ये strictly increasing कर लेना बुक में आप, ठीक है, इस क्वेश्चन को। तो आप देखिएगा y इक्वल जो आपको दे रखा है वो लिखा मैंने, डिफ्रेंशिएशन किया विद रिस्पेक्ट टू एक्स के, पहले होल स्क्वायर का होगा तो टू स्टार्टिंग में आ गया, पावर वन बची। अब इसके अंदर वाले का होगा तो इसको फर्स्ट मानूंगा मैं और इसको क्या मानूंगा, सेकंड। तो फर्स्ट आपका एज इट इज और इसका किया एक्स का तो वन और माइनस टू का किया तो ज़ीरो प्लस ये सेकंड आपका एज इट इज और एक्स का किया तो वन। अब आप देखिएगा बच्चों इसमें ये टू आपका एज इट इज, ये x, x minus two as it is, यहाँ पर आपका एक्स और ये एक्स माइनस टू। तो ये फाइनली जब आपने सॉल्व किया तो कितना है आपका, ये तो सब कुछ वही एक्स और x two x minus two, फिर इसमें से टू कॉमन ले लिया आपने तो ये टू टू ज़ा फोर हो गया, ये आया पूरा आपका बच्चों। अब जब ये पूरा आ गया आप क्या करेंगे, इसमें इसको ज़ीरो पुट करेंगे। जब आप इसको ज़ीरो पुट करेंगे तो एक्स इक्वल ज़ीरो आ रहा है, एक्स इक्वल टू आ रहा है, एक्स इक्वल वन आ रहा है। तो आप इंटरवल्स फाइंड कर लीजिए, माइनस इन्फिनिटिव से इन्फिनिटिव तक ये वैल्यूज़ लिख लीजिए Increasing ऑर्डर में, पहले ज़ीरो फिर वन फिर टू। अब ये इंटरवल्स आपके हो गए माइनस इन्फिनिटिव टू ज़ीरो, फिर ज़ीरो टू वन, फिर वन टू टू और फिर टू टू इन्फिनिटिव। तो आप देखिएगा बच्चों एफ डैश एक्स की वैल्यू आप कैसे चेक कर पाएंगे। तो एफ डैश एक्स की वैल्यू आप कैसे चेक करेंगे, यानी कि क्या ज़ीरो और इसके बिटवीन कोई माइनस वन ले लीजिए। माइनस वन अगर मैं यहाँ रखूँ तो ये माइनस में आएगा बच्चों, और माइनस रखूँगा ये भी माइनस में, माइनस माइनस प्लस, लेकिन बाहर माइनस वन रखूँगा तो माइनस ही आएगा, तो इसका मतलब ज़ीरो से लेस देन आ रहा है। इसी तरह ज़ीरो से ग्रेटर कोई वैल्यू देखिए, ये वाली ज़ीरो कॉमा वन, यानी कितना रखा मैंने ज़ीरो वो ज़ीरो पॉइंट फाइव रख लीजिए। ज़ीरो पॉइंट फाइव अगर मैं यहाँ रखूँगा बच्चों तो किस में आएगा, माइनस में, यहाँ रखूँगा माइनस में, माइनस माइनस हो जाएगा प्लस, और यहाँ ज़ीरो पॉइंट फाइव तो प्लस है ही, तो पूरा पॉजिटिव आ रहा है, यानी कि ये पॉजिटिव आ गया। इसी तरह वन कॉमा टू के बिटवीन वन पॉइंट फाइव ले लीजिए। वन पॉइंट फाइव अगर मैं यहाँ रखूँगा तो क्या होगा आपका, वन से ज़्यादा है तो पॉजिटिव, यहाँ पर ये टू से कम है तो निगेटिव, यहाँ पर पॉजिटिव, तो पूरा निगेटिव आ रहा है, तो ये ज़ीरो से लेस देन आ गया। इसी तरह टू कॉमा इन्फिनिटिव, तो टू से ग्रेटर आप थ्री ले लीजिए, यहाँ भी पॉजिटिव थ्री रखूँ तो यहाँ भी, और ये तो है ही पॉजिटिव, तो आपका ये ज़ीरो से ग्रेटर आ रहा है। तो अब आपको पता है बच्चों की क्या आपका therefore f x is increasing on zero comma one and two comma infinitive, जो आपका Increasing बल्कि क्या है आपका strictly Increasing है, ध्यान रखिएगा बच्चों इसका, ठीक है, कि ये strictly Increasing है किस किस पर, ज़ीरो कॉमा वन पर बच्चों आपका एक तो, ठीक है, ये रहा, और दूसरा किस पर है आपका टू टू इन्फिनिटिव, ध्यान से देख लीजिएगा। अब देखिए आप question number nine, prove that y is equals to this is an increasing function of theta in zero comma pi by two, ये दे रखा है, y आपका ये हो गया। अब आपने डिफ्रेंशिएशन किया किसके रिस्पेक्ट में, थीटा के रिस्पेक्ट में, d y by d theta, ये फोर आपका एज इट इज़. अब इसमें क्या करेंगे, क्वोशेंट रूल लगेगा, नीचे वाले का स्क्वायर, नीचे वाला ऐसे ही लिखा मैंने यहाँ पर, फिर इसका किया तो कोस, फिर साइन एज इट इज़, फिर नीचे वाले का किया इसका जीरो और कोस का माइनस साइन, और थीटा का किया तो माइनस वन आ गया बच्चों आपका। तो आप देखिएगा ध्यान से इसमें क्या करने वाले हैं। ये फोर का फोर रहा आपका, ये कोस के अंदर multiply two cos theta, cos की हुई तो कोस स्क्वायर, और ये माइनस माइनस प्लस साइन की साइन से हुई तो साइन स्क्वायर। अब आपको पता है बच्चों के cos square plus sine square को हम वन लिख सकते हैं, तो ये क्या हुआ आपका two cos theta plus one, बाहर फोर का फोर, नीचे माइनस वन था ही। अब आप इसमें एलसीएम ले रहे हैं बच्चों, तो एलसीएम लेंगे तो इसके इधर इसके इधर मल्टीप्लाई हो गई। अब आपने क्या किया, इसकी इधर की तो फोर के अंदर मल्टीप्लाई कर ली मैंने, यहाँ पर ये आया माइनस, ये होल स्क्वायर मैंने खोल दिया बच्चों, ए प्लस बी मानकर ए प्लस बी का होल स्क्वायर खोल दिया। अब आप देखिएगा नीचे जो था वही रहा आपका एलसीएम लेकर। अब आपका ऊपर कितना आया, eight cos theta plus four minus four, और ये माइनस कोस स्क्वायर थीटा, और ये minus plus minus four cos theta. अब आप देखिएगा बच्चों इसमें क्या करने वाले हैं हम, इसमें ये क्या हुआ, एट में से फोर गए तो फोर कोस थीटा, ये फोर से फोर कट गया, माइनस कोस स्क्वायर थीटा, नीचे जो था वही रहा आपका। अब आप क्या करेंगे इसमें, नीचे वाला जो है वही रहा और ऊपर क्या कोस थीटा कॉमन ले लिया, ये आ गया बच्चों। अब आपको पता होना चाहिए कि ये क्या होगा, ग्रेटर देन जीरो होगा हमेशा। क्यों होगा? क्योंकि कोस थीटा की वैल्यू कम से कम माइनस वन होती है और ज़्यादा से ज़्यादा प्लस वन। अगर मैं इसमें प्लस वन भी रखता हूँ तो फोर और ये one, four minus one three जब भी आएगा, और अगर माइनस वन रखता हूँ तो उल्टा फाइव आ जाएगा, यानी पॉजिटिव ही आएगा जो भी आएगा बच्चों, ठीक है। अब आप देखिएगा इसमें ये नीचे होल स्क्वायर है तो होल स्क्वायर की वजह से ग्रेटर देन जीरो नहीं है, बल्कि क्या है आपका ये टू और ये कितना हो सकता है ज़्यादा से ज़्यादा प्लस वन और कम से कम माइनस वन। तो यहाँ पर भी क्या होगा बच्चों आपका, ये भी आपका जीरो से ग्रेटर होगा। लेकिन कोस थीटा की वैल्यू जो है आपकी, कोस थीटा की वैल्यू गिवन इंटरवल यानी इस पर, इस इंटरवल पर कोस थीटा की वैल्यू जो होगी आपकी क्या होगी, जीरो भी हो सकती है और जीरो से ज़्यादा भी हो सकती है। तो ये आपका क्या हुआ, जीरो ग्रेटर देन जीरो, ये तो ग्रेटर देन जीरो, ये भी ग्रेटर देन जीरो, लेकिन ये क्या है आपका, ये आपका जीरो और मोर देन जीरो। तो इसका मतलब पूरा ये फंक्शन यानी कि d y by d a theta जो है आपका जीरो या मोर देन जीरो हो गया। तो therefore y is an increasing function on theta belongs to zero comma pi by two. तो ये आ गया, सिंपल सा प्रूव हो गया। अब आप देखिए question number ten, prove that the logarithmic function is strictly increasing on zero comma infinitive. Let कर लिया मैंने f x is equals to log x, differentiation किया तो एफ डैश एक्स और ये आपका वन अपॉन एक्स, और अगर एक्स की वैल्यू आपकी इसमें बिलोंग करेगी बच्चों तो ये आपका हमेशा क्या होगा, ग्रेटर देन जीरो होगा, और ये ग्रेटर देन जीरो हुआ तो आपका स्ट्रिक्टली इंक्रीजिंग हो गया आपका, ठीक है। सिंपल सा क्वेश्चन था। अब आप देखिएगा क्वेश्चन नंबर इलेवन बच्चों, क्वेश्चन नंबर इलेवन में हम क्या करने वाले हैं आप ध्यान से देखिएगा, है ना।
देखिए, prove that the function f given by f x is equals to this is neither strictly increasing nor strictly decreasing on minus one comma one. तो आप देखिएगा, अच्छा क्वेश्चन है आपका। आपने क्या किया, f x is equals to this, f dash x निकाला, इसको जीरो पुट किया, यहाँ से एक्स की वैल्यू कितनी आई, वन बाई टू। अब जो उसने दिया है उसको आप ब्रेक कर लीजिए, यानी कि क्या माइनस वन और प्लस वन को आपने किसमें ब्रेक कर लिया, दो इंटरवल में वन बाई टू की हेल्प से, माइनस वन से वन बाई टू और वन बाई टू से वन। तो अब आप देखिएगा बच्चों इसमें हम कैसे करेंगे, कैसे कर पाएंगे, ये देखिएगा। अगर आप वन बाई टू से छोटा लेते हैं कुछ, जैसे ज़ीरो ले लिया आपने, और ज़ीरो को अगर आप इसमें पुट करते हैं, यानी एफ डैश एक्स में ये वैल्यू तो वही है, तो अगर आप ज़ीरो को पुट करते हैं तो माइनस में आ रहा है, यानी कि ये निगेटिव आ रहा है। और अगर आप इससे बड़ा कुछ लेते हैं, जैसे कि आपने क्या ले लिया, ज़ीरो पॉइंट सिक्स ले लिया, ज़ीरो पॉइंट सिक्स इनके बिटवीन आ रहा है, तो ज़ीरो पॉइंट सिक्स ले लीजिए, तो उस पर क्या होगा बच्चों, आपका ये पॉजिटिव आएगा, आप देख लीजिए आराम से, है ना। तो कुल मिलाकर ये पॉजिटिव आ रहा है। अब कुल मिलाकर क्या हुआ बच्चों, ये इस पर तो आपका क्या आ रहा है, strictly decreasing आ रहा है, और इस वाले पर क्या आ रहा है, strictly increasing आ रहा है, यानी कि माइनस वन से वन तक जाते हुए वो चेंज हो रहा है। एक बार आपका क्या है, निगेटिव है, एक बार क्या है, पॉजिटिव है, इसलिए क्या हुआ, therefore f x is neither strictly increasing nor strictly decreasing on minus one comma one. अब हम देखेंगे क्वेश्चन नंबर थर्टीन बच्चों, on which of the following intervals, देख लीजिएगा आप ध्यान से इसमें, is the function f given by f x is equals to x to the power hundred sine x minus one strictly decreasing, के इनमें से किस पर ये वाला फंक्शन जो है आपका क्या है, strictly decreasing है, ये बताना है बच्चों आपने। अब देखिएगा बच्चों, इस क्वेश्चन को करने के लिए थोड़ा सा ना मैं आपको बेसिक एक बार सिखाता हूँ इसका कि क्या आपका ये पाई is equals to आपका वन एट्टी डिग्री होता है, आपको पता है। अब वन रेडियन, वन रेडियन कितना होगा, वन एट्टी डिग्री ऊपर और नीचे कितना पाई आ गया, और पाई की वैल्यू ट्वेंटी टू अपॉन सेवन रखते थे, सेवन ऊपर मल्टीप्लाई में आ गया, ये आया। इससे इसको डिवाइड करने पर ये नहीं आता, लेकिन अप्रोक्स में मैंने लिख लिया कि फिफ्टी सेवन डिग्री आ गया। वन रेडियन लगभग फिफ्टी सेवन डिग्री होता है, ये मान लीजिए आप। इसी तरह से अगर मैं बात करूं पाई बाई टू कितना होता है, नाइन्टी डिग्री। अब अगर मैं इसको नंबर में बदलना चाहूँ तो नाइन्टी डिग्री से मैंने फिफ्टी सेवन से डिवाइड कर लिया नाइन्टी डिग्री को, तो फिफ्टी सेवन से डिवाइड किया नाइन्टी डिग्री को तो लगभग वन पॉइंट फाइव आया अप्रोक्स। तो फिर अगर pi by two one point five है तो इसका डबल यानी कि पाई कितना होगा, कितना होगा, थ्री होगा अप्रोक्स। ये सिर्फ अप्रोक्स वाली कैलकुलेशन है सारी, आप ध्यान रखिएगा, लेकिन इनकी हेल्प से आपका ये वाला क्वेश्चन बहुत ही ईजी हो जाएगा। देखिएगा बच्चों, आपने क्या किया, एफ एक्स जो आपको दे रखा है, एफ एक्स दे रखा है आपको, आपने इसमें सबसे पहले क्या किया बच्चों, एफ डैश एक्स फाइंड कर लिया। ये hundred x to the power ninety nine plus sine का कॉस एक्स हो गया। अब आप देखिए जीरो कॉमा वन है ना, तो आपने यहाँ जीरो कॉमा वन लिखा बच्चों। अब ये जीरो कॉमा वन लिखा तो आपने जीरो कॉमा वन का यूज़ किया। अब कैसे, देखिए जीरो कॉमा वन को मैं अगर डिग्री में लिखना चाहूँ तो वन अभी मैंने लिखा था ना फिफ्टी सेवन डिग्री लगभग, तो बस ये आप अपने माइंड में सेट करके चलेंगे ये वाली बात, ठीक है। अब देखिएगा बच्चों, अगर जीरो कॉमा वन में कुछ भी रखता हूँ यहाँ पर तो ये पॉजिटिव आएगा। अगर मैं जीरो कॉमा वन के बिटवीन यानी कि फिफ्टी सेवन डिग्री और जीरो यानी कि फर्स्ट क्वाड्रेंट, तो फर्स्ट क्वाड्रेंट में मैं इसमें रखता हूँ तो ये भी क्या आएगा, पॉजिटिव ही आएगा आपका। तो ये भी पॉजिटिव, ये भी पॉजिटिव, तो इसका मतलब क्या हुआ कि पूरी वैल्यू आपकी पॉजिटिव आएगी बच्चों, और पूरी वैल्यू अगर आपकी पॉजिटिव आएगी तो एफ एक्स क्या हुआ आपका, strictly Increasing हुआ। अब मैं pi by two comma pi check कर रहा हूँ, तो पाई बाई टू भी मैंने माना था वन पॉइंट फाइव और पाई कितना माना था थ्री अप्रोक्स मान लिया मैंने। तो आप देखिएगा बच्चों, आपको पता होना चाहिए अगर पाई बाई टू से पाई की बात चल रही है तो आपकी जो ये वैल्यू थी, कौन सी वैल्यू थी आपकी, आप ध्यान से देखिएगा, मैं आपको याद दिला देता हूँ। ये वाली वैल्यू कोज की, तो कोज की वैल्यू क्या होगी आपकी, सेकेंड क्वाड्रेंट में आपकी माइनस वन भी हो सकती है और ज़ीरो से मतलब माइनस वन से ग्रेटर और ज़ीरो से लेस देन होगी। किसमें बच्चों आपकी, कौन से क्वाड्रेंट की बात कर रहा हूँ आपसे, मैं बात कर रहा हूँ आपसे सेकंड क्वाड्रेंट की, है ना, ये आपकी, तो यानी कि कोज की वैल्यू निगेटिव होगी जो भी होगी। लेकिन अब बात आती है आपकी, अगर आप ये वैल्यू इसमें पुट करेंगे तो ये जो भी आएगा वन से मोर देन आएगा बच्चों, इतना तो कंफर्म है। अगर इनके बिटवीन वैल्यू रखेंगे मोर देन वन आएगा, और मोर देन वन आने का मतलब हुआ आपका कि ये कोज से तो ज़्यादा ही होगा, ये पॉजिटिव होगा, यानी ये पॉजिटिव होगा या निगेटिव होगा, और ये वैल्यू इससे हमेशा ज़्यादा होगी, तो इसका मतलब फाइनली ये पूरी वैल्यू क्या होगी, पॉजिटिव होगी बच्चों। तो ये भी क्या हुआ आपका, ये भी strictly Increasing हो गया। अब इसी तरह से आप देखिए फर्स्ट क्वाड्रेंट, फर्स्ट क्वाड्रेंट में तो कोई प्रॉब्लम है ही नहीं वैसे, है ना। फर्स्ट क्वाड्रेंट में मैंने वही वन पॉइंट फाइव मान लिया, तो ये भी ग्रेटर देन जीरो होगा, ये भी ग्रेटर देन जीरो होगा। तो अगर ये दोनों ही ग्रेटर देन जीरो होंगे तो इसका मतलब ये भी क्या होगा, strictly Increasing होगा। आपको डी ऑप्शन दिया है नन ऑफ दिस, तो ये हमारा सही है क्योंकि उसने strictly Increasing नहीं पूछा, उसने Decreasing पूछा था बच्चों। आप देखिए बच्चों क्वेश्चन नंबर फोर्टीन को ना अलग अलग वे में करते हैं, कराते हैं टीचर्स, आप इसको समझने की कोशिश कीजिएगा। Find the least value of such that the function f given by f x is equals to this is increasing on, ठीक है, ये strictly आप हटा दीजिएगा यहाँ पर, increasing on one comma two, ठीक है, यहाँ समझ लीजिएगा ये वन कॉमा टू पर अगर Increasing है तो आप एक ही क्या बताइए, लीस्ट वैल्यू बताइए, ठीक है, लीस्ट वैल्यू ऑफ ए, ये जो है आपका, तो एक ही लीस्ट वैल्यू बताइए आप, ध्यान से देखिएगा बेटा कैसे करेंगे हम इसमें। ये एफ एक्स से आपका एफ डैश एक्स फाइंड कर लिया आपने, ये टू एक्स हो गया और ए एक्स का किया तो ए आ गया। अब आपको ये पता होना चाहिए कि ये आपका जो है Increasing कब आया होगा।
या तो वन पर होगा या टू पर होगा, है ना बच्चों, या इनके बिटवीन कोई वैल्यू होगी। लेकिन ये सा, ये जो इंटरवल्स आए होंगे इन पर क्या रहा होगा आपका, ये ज़ीरो रही होगी इसकी वैल्यू पूरे की, जाहिर सी बात है। तो आपने वन पुट किया F dash one equal zero और एफ डैश टू भी आपने पुट किया इक्वल ज़ीरो। अब यहाँ पर जब आपने वन पुट किया एक्स के प्लेस पर तो आपका ए की वैल्यू माइनस टू आई और यहाँ पर ए की वैल्यू माइनस फोर आई। अब आपसे उसने पूछी क्या है, therefore least value, least value क्या होगी आपकी, ये या ये, तो कम वैल्यू आपकी ये, ये आंसर। ध्यान रखिएगा इस एक्सरसाइज में काफ़ी गड़बड़ दे रखी है एनसीईआरटी में, तो आप ध्यान से देख लीजिएगा जो जो मैंने चेंजेस कराए हैं। चलिए अब आप देखिएगा नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन आपका, let I be any interval disjoint from, I जो है आपका ये कोई भी इंटरवल है जो कि डिसजॉइंट इससे अलग है। Prove that the function f given by ये is strictly increasing on I, I पर जो इंटरवल है इससे अलग, इससे डिसजॉइंट। तो आप देखिएगा बच्चों एफ एक्स आपने लिखा जो था, आपने एफ डैश एक्स लिखा, एक्स का किया तो वन और इसका किया तो minus one upon x square, ये इधर ये इधर, तो x square minus one upon x square. अब आप देखिएगा f dash x equal zero, तो f dash x equal zero आया तो आपका x square minus one equal zero upon, ये आपने क्रॉस मल्टीप्लाई की तो x square minus one equal zero, तो एक्स की वैल्यूज़ आपकी क्या क्या आई बच्चों, एक्स की वैल्यूज़ आई आपकी प्लस माइनस के वन आई अभी, ठीक है। तो अब आप देखिएगा बच्चों interval disjoint from minus one comma one is minus one comma one, ये आ गया आपका, है ना, जो किससे अलग है, ये क्लोज इंटरवल में ओपन में आ गया आपका। अब आप देखिए इनकी कोई भी वैल्यू ले लीजिए आप किसमें, अपने फंक्शन में, जो आपका एफ डैश एक्स आया हुआ है, तो एफ डैश एक्स आपका क्या है बच्चों, ये है, ये वैल्यू है आपकी एफ डैश एक्स की, ये रही आपकी, ठीक है। तो इस वैल्यू को हम चेक कर लेते हैं किस पर, माइनस वन कोमा वन पर, क्या है वैल्यू आपकी, ये है, ठीक है बच्चों। तो अब आप देख सकते हैं कि इस पर ये क्या आ रहा है आपका, कैसे आ रहा है, आप देखिए माइनस वन और वन के बिटवीन आपका कोई वैल्यू हम इसमें अगर पुट करें तो क्या इफेक्ट पड़ेगा देखते हैं। तो आप देखिएगा बच्चों कि आपको क्या लगेगा कि हाँ ये आएगा, ठीक है, लेकिन ये नहीं आएगा, बल्कि क्या है आपका, आपका जो होगा वो क्या होगा आपका, ये होगा आपका minus infinity to minus one and one to infinity. कहने का मतलब ये बच्चों इससे डिसजॉइंट पूछा ना आपने, ठीक है, आपसे उसने तो डिसजॉइंट पूछा है तो आप ये हटा दीजिए, ठीक है। तो आई समझ जाइए कि आई क्या हुआ आपका, यानी कि इसको छोड़कर बाकी सब, ये आपका आई हो गया है ना। तो अब ये बताइए आप इसमें कोई भी वैल्यू पुट कर लीजिए, कोई भी वैल्यू, जैसे आपका क्या है माइनस इन्फिनिटी और माइनस वन के बिटवीन, जैसे माइनस टू पुट कर लीजिए ये तो पॉजिटिव आएगा, इसी तरह यहाँ पर प्लस टू पुट कर लीजिए तब भी पॉजिटिव आएगा। तो यानी कि क्या आपका ये प्रूव हो गया कि ये पॉजिटिव है बच्चों और ये पॉजिटिव है, तो इसका मतलब क्या हुआ आपका सिंपल सा ये क्या आंसर आ रहा है आपका कि ये strictly Increasing है किस पर? आई पर। और आई क्या है बच्चों आपका? ये ये मतलब आपका इसको छोड़कर बाकी सारी रियल लाइन हमारी पूरी की पूरी, इससे पहले का माइनस इन्फिनेटिव तक और इसके बाद का प्लस के इन्फिनेटिव तक। तो ध्यान से देख लीजिएगा, बहुत अच्छा क्वेश्चन है आपका, है ना। तो देखिए अब क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन, अभी आपका जो है ना एक क्वेश्चन आपका छूट गया बच्चों आपका क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व, वो मैं वो मैं अभी सिक्सटीन और सेवनटीन के बाद करा दूंगा आपको, है ना। तो देखिएगा अभी मैं क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन करा रहा हूँ आपको। Prove that the function f given by f x is equals to log sine x is strictly increasing on this and is strictly increasing on this. तो ये आप खुद कर लीजिएगा होमवर्क में, आपका आसानी से हो जाएगा। अब आप देखिएगा बच्चों क्वेश्चन नंबर सेवनटीन है ना, सेवनटीन के बाद क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व देखेंगे, पहले बताया अभी मैंने आपको। Prove that the function f given by f x is equals to log cos x is strictly decreasing on this and strictly increasing on this. तो देखिएगा, हालांकि ये भी आप कर सकते हैं खुद ही, ठीक है, हो जाएगा आपका, लेकिन मैं करके दिखा रहा हूँ, दोनों एक जैसे क्वेश्चन है आपका, ऊपर और नीचे वाला। तो ध्यान से देख लीजिएगा आप इसमें f x is equals to log cos x आपने लिख लिया, उसके बाद आपने एफ डैश एक्स निकाला, लॉग का किया तो वन अपॉन कोज, कोज का किया तो minus sine x, minus sine upon cos minus के टेन एक्स आ गया बच्चों आपका। अब आप देखिएगा कितना सिंपल और आसान सा क्वेश्चन है। ये टेन एक्स की वैल्यू जो है हमारी जीरो से ग्रेटर होगी किसमें, फर्स्ट क्वाड्रेंट में, और अगर ये जीरो से ग्रेटर होगी तो माइनस टेन एक्स की क्या होगी, जीरो से लेस देन होगी। तो इसका मतलब एफ डैश एक्स हमारा जीरो से लेस देन है किस पर, zero comma pi by two पर। तो अब आपका क्या हुआ इसमें, f x is strictly decreasing on zero comma pi by two. इसी तरह से आप देखिए टेन एक्स की वैल्यू जीरो से लेस देन होती है कब, सेकंड क्वाड्रेंट में। सेकंड क्वाड्रेंट हुआ ना pi by two comma two, pi by two comma pi तक है ना सेकंड क्वाड्रेंट, तो इसमें आपकी निगेटिव होती है टेन एक्स हमारा, तो निगेटिव यानी जीरो से लेस देन हो गया, लेकिन माइनस टेन एक्स लूंगा तो निगेटिव निगेटिव पॉजिटिव हो जाएगा, नहीं जीरो से ग्रेटर हो जाएगा। तो ये पॉजिटिव आ गया, इसका मतलब एफ डैश एक्स जो है हमारा जीरो से ग्रेटर है, तो इसका मतलब pi by two comma pi हो गया आपका। Therefore f x is strictly increasing on क्या आपका इस पर, ये strictly Increasing आ गया, ठीक है। अब देखिए क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व हमारा छूट गया था, वो मैं करा देता हूँ आपको। आप देखिएगा बच्चों question number twelve, which of the following functions are strictly increasing on zero comma pi by two. Zero comma pi by two पर इनमें से कौन सा फंक्शन आपका strictly Decreasing है, ये बताना है आपने। तो आप देख लीजिए एफ एक्स आपको जो दे रखा है वो आपने लिखा पहले वाले में, पहले के अकॉर्डिंग एफ एक्स कितना होगा, कॉस एक्स। तो आपने एफ डैश एक्स निकाला, कॉस का आया माइनस के साइन एक्स। साइन एक्स जो है हमारा ग्रेटर देन जीरो होता है किस पर आपका, pi by two, zero comma pi by two यानी फर्स्ट क्वाड्रेंट में। तो साइन एक्स हमारा जीरो से ग्रेटर होता है, तो माइनस का साइन एक्स क्या होगा आपका, जीरो से लेस देन होगा इस पर। तो इसका मतलब क्या हुआ, एफ डैश एक्स हमारा जीरो से लेस देन हुआ किस पर, इस पर। तो क्या हुआ, therefore f x is strictly decreasing on zero comma pi by two.
तो पहला वाला हो गया। अब सेकंड में आपका क्या दे रखा है, कोस टू एक्स, तो आपने सेकंड वाले के लिए बी पार्ट के लिए आपने क्या किया बच्चों, एफ एक्स इक्वल क्या लिखा, कोस टू एक्स। तो एफ एक्स इक्वल अगर ये तो एफ डैश एक्स कितना होगा, minus two sine two x. Cos का किया तो माइनस साइन और टू एक्स का किया तो टू, तो minus two sine two x आ गया आपका। अब आप देखिएगा बच्चों, ये वैल्यू जो है हमारी ज़ीरो से ग्रेटर होगी इस पर, क्यों होगी आप समझिएगा कि ये जो है आपका, अगर आप मान लीजिए इसके बिटवीन, ये देखिए वैसे तो ज़ीरो से pi by two first quadrant होता है, लेकिन यहाँ पर टू एक्स है तो इसका मतलब टू से मल्टीप्लाई कर लीजिए दोनों को, तो एक तरह से ज़ीरो से पाई हो गया बच्चों, यानी कि क्या आपका फर्स्ट और सेकंड दोनों क्वाड्रेंट हो गए। तो दोनों क्वाड्रेंट में फर्स्ट और सेकंड में साइन क्या होता है हमारा, पॉजिटिव होता है बच्चों, पॉजिटिव होता है, लेकिन माइनस का टू साइन टू एक्स क्या होगा, निगेटिव होगा। तो अगर ये निगेटिव होगा तो आपने क्या किया बच्चों, यहाँ पर क्या एफ डैश एक्स हमारा निगेटिव हो गया, और ये निगेटिव हो गया तो क्या Strictly Decreasing हो गया आपका, सिंपल सा। अब आप देखिए सी पार्ट इसका है ना, थर्ड पार्ट, तो थर्ड पार्ट में क्या है बच्चों आपका ये कोस थ्री एक्स, तो माइनस के थ्री साइन थ्री एक्स हो गया। अब आप देखिएगा बच्चों, ये ज़ीरो से लेस देन लिख दिया आपने, क्या लिख दिया बच्चों, ये ज़ीरो से लेस देन लिख दिया। अब ये कैसे लिख दिया, यहाँ पर किस तरह से लिख दिया आप वो समझिएगा। कैसे कह रहा हूँ मैं आपसे कि ज़ीरो, ये थ्री एक्स, थ्री एक्स का अगर मैं पाई बाई थ्री तक देखूँ, ऐसा मैं क्यों कर रहा हूँ, क्योंकि मैंने क्या किया ज़ीरो से पाई बाई टू है ना बच्चों, ठीक है, ज़ीरो से कितना है आपका पाई बाई टू है, तो अगर मैं इसमें थ्री लिखूँ, थ्री एक्स इक्वल, तो यहाँ पर पाई बाई कितना आपका ज़ीरो से उसने पाई बाई टू दिया है ना आपका, और ये वैल्यू किस पर होती है आपकी साइन की, ये ज़ीरो पर ही होती है वैसे तो आपकी, लेकिन अगर आप ध्यान दें तो ये तीन क्वाड्रेंट बन जाएंगे आपके ज़ीरो से पाई बाई टू तक, कि अगर आप इसको थ्री से मल्टीप्लाई कर लें तो ये पता है कितना आएगा बच्चों आपका, ज़ीरो से थ्री पाई बाई टू आएगा। आप इसको ऐसे ओरली भी समझ सकते हैं, देखिएगा पहले, अभी एक मिनट के लिए इसको भूल जाइए, नीचे वाले को, इस सबको भूल जाइए बच्चों, है ना। तो आपको ये पता होना चाहिए कि ये थ्री एक्स वाला प्रोसेस करा रहा हूँ आपको, ये ज़्यादा ईजी पड़ जाएगा। देखिए थ्री एक्स वाला कि एक्स अगर हमारा इसमें बिलोंग करेगा तो थ्री एक्स किस में बिलोंग करेगा, इसमें, और इसमें बिलोंग करने का मतलब हुआ फर्स्ट सेकंड और थर्ड तीनों क्वाड्रेंट है, तो फर्स्ट और सेकंड में तो आपका ये क्या होगा पॉजिटिव, लेकिन बाहर निगेटिव है तो निगेटिव होगा, यानी फर्स्ट और सेकंड में तो आपका ये निगेटिव होगा और फिर थर्ड में आपका ये पॉजिटिव होगा, यानी कि साइन चेंज हो रहे हैं। तो साइन चेंज हो रहे हैं तो आप डायरेक्टली क्या कर सकते हैं बच्चों, इसमें समझ सकते हैं कि ना ही Strictly Increasing और ना ही Strictly Decreasing है, ठीक है। आप चाहे तो इसमें दो पार्ट्स में तोड़कर भी कर सकते हैं इसको, आप ऐसे देख लीजिएगा, वो आपकी इच्छा है, ठीक है। अब आप देखिएगा बच्चों इसमें क्या है आपका, आगे आपका डी ऑप्शन, डी ऑप्शन है आपका f x is equals to tan x. आपने सेक स्क्वायर एक्स कर लिया। अब सेक स्क्वायर एक्स में आपका चाहे सेक की वैल्यू पॉजिटिव या निगेटिव हो, लेकिन स्क्वायर है तो ये पॉजिटिव ही होगी आपकी जीरो से पाई बाई टू पर, तो ये पॉजिटिव होगी, तो क्या होगा आपका, ये Strictly Increasing हो जाएगा आपका बच्चों।
अब आप देखिएगा बच्चों question number eighteen, prove that the function given by f x is equal to this is increasing on R. R पर Increasing है ये। तो आप देखिएगा एफ एक्स लिखा आपने बच्चों, एफ एक्स लिखने के बाद आपने क्या किया, एफ डैश एक्स निकाला, यानी कि फर्स्ट डेरिवेटिव। तो एक्स क्यूब का करेंगे तो थ्री एक्स स्क्वायर, यहाँ थ्री एक्स स्क्वायर का करेंगे तो टू थ्री ज़ा सिक्स एक्स और ये आपका प्लस थ्री। कितना आसान है बच्चों, आपका डायरेक्टली थ्री कॉमन आ गया इसमें, और जब ये आपका डायरेक्टली थ्री कॉमन आ गया है तो अंदर क्या है आपका होल स्क्वायर है, किसका, एक्स माइनस वन का होल स्क्वायर। उसने बोला Increasing बोला है बच्चों, strictly Increasing नहीं बोला, Increasing. तो आप देखिएगा आपको पता है कि किसी का भी स्क्वायर क्या होता है, जीरो या मोर देन जीरो होता है ना, इक्वल भी हो सकता है। तो अगर ये आपका जीरो और मोर देन जीरो होगा, थ्री से मल्टीप्लाई कर दूँ तो ये भी आपका क्या होगा, जीरो और मोर देन जीरो होगा, किस पर, आर पर। तो आप देखिए ये एफ डैश एक्स की वैल्यू जीरो और मोर देन जीरो आ गई आर पर, तो इसलिए क्या हुआ, Increasing हुआ। क्या हुआ बच्चों आपका, Increasing हुआ किस पर, आर पर। अब आप देखिएगा इस एक्सरसाइज का लास्ट क्वेश्चन है आपका, क्वेश्चन नंबर आपका nineteen. The interval in which y equal x square e to the power minus x is strictly increasing. Strictly लिख लीजिएगा ध्यान से, है ना, Strictly Increasing is, किस पर ये आपका Strictly Increasing है आपने ये बताना है बच्चों। तो आप देख लीजिए अच्छा क्वेश्चन है आपका, y is equal to this जो दे रखा है, आपने इसको माइनस एक्स को नीचे लाकर प्लस एक्स कर लिया पावर को, ठीक है। अब आपने इसमें डिफ्रेंशिएशन किया तो नीचे वाले का स्क्वायर, नीचे वाला एज इट इज, ऊपर वाले का डिफ्रेंशिएशन माइनस ऊपर वाला एज इट इज, नीचे वाले का डिफ्रेंशिएशन। अब आप देखिएगा e to the power x आपका कॉमन आ गया बच्चों, इसमें जो था two x minus x square लिख दिया। अभी इससे एक कैंसिल हो गया तो नीचे कितना बचा आपका, सिर्फ e to the power x बचा, और ऊपर से आपने एक्स कॉमन ले लिया तो टू माइनस एक्स। अब आपको पता है कि आप क्या करते हैं इसमें, फर्स्ट डेरिवेटिव को आप जीरो पुट करते हैं तो जीरो पुट किया तो एक्स की वैल्यू या तो जीरो आई या एक्स की वैल्यू कितनी आई आपकी टू आई बच्चों। तो आपने क्या किया, इसको डिवाइड कर लिया नंबर लाइन को, कैसे, जीरो तक, फिर जीरो से टू तक, फिर टू से इन्फिनिटिव तक। तो अब आप देखिएगा पहले वाले पर वैल्यू क्या आएगी, आप इसके बिटवीन कोई वैल्यू लिख लीजिए बच्चों, जैसे माइनस वन, अगर मैं यहाँ माइनस वन रखूँगा तो ये प्लस लेकिन बाहर माइनस, तो ये पूरा किस में आएगा, माइनस में। और ई की पावर पर कोई फर्क नहीं पड़ता बच्चों, एक्सपोनेंशियल फंक्शन की वैल्यू हमेशा क्या होती है आपकी, पॉजिटिव होती है, हमेशा पॉजिटिव होती है, ग्रेटर देन जीरो, चाहे एक्स की वैल्यू माइनस वन रखो या वन रखो, चाहे टू रखो चाहे माइनस टू रखो, कोई भी रियल नंबर रखोगे आपकी ये वैल्यू हमेशा क्या होगी, पॉजिटिव होगी, जो एक्सपोनेंशियल फंक्शन दे रखा है आपको। तो कुल मिला के इन दोनों को ही चेक करना है। तो आपने ये माइनस वन रखा तो ये आपका प्लस हो गया, लेकिन बाहर माइनस है तो माइनस रहा, तो आपका ये लेस देन आया तो Strictly Decreasing हो गया। अब आप ये देखिए जीरो से टू के बिटवीन वन आ रहा है, वन रखा आपने यहाँ पर तो ये वन रखने पर आपका पॉजिटिव आ रहा है, तो ये Strictly Increasing हो गया बच्चों। और अगर आप टू से इन्फिनिटिव तक लेते हैं तो टू से इन्फिनिटिव तक क्या होगा आपका, थ्री ले लीजिए यहाँ पर, तो ये निगेटिव या पॉजिटिव, तो पूरा निगेटिव आ रहा है, तो इसका मतलब ये Strictly Decreasing हो गया। आपसे पूछा था कि Strictly Increasing किस पर है, तो इस पर है, तो ऑप्शन डी आपका बिल्कुल सही है। ये आपकी कंप्लीट हो गई एक्सरसाइज बच्चों।